युकार करते हुए, आज हुनोंने हमें समय दिया है, हमें आज वो मारगदर्शन करेंगे, हमारी समावरतन उस्चम में, कंदोकेशन में, वो अतीतिक रूप में पदा रहें, मैं आपका आवाब पकड़ करता हूँ, आदर्णिये रस्टरपती जीने। मित्रों जैसे अजे शूद्जी ने कहा, पिशेश करके नव जवानों के अंदर क्यांपस की शमय पुरा करना, और उसमें अपने रिशर्च की उपरांद, डिगरी हासिल करना, उस संधी में, उस काल खंड में जाते हुए, मन में कई संभावरा, कई संकाएं, कई जिम्मेवारी, कई उस्चा, कई चिंता के अंदर आप लोग अभी गुज़र रहे होंगे। दंगा ढबा में अभी आना तो नहीं होगा। लाइबरिरी में पढ़ाई के नाम के आप जो करते हैं, उसकी समय भी खतम हो गया। अभी समाज जिवन में आप नेत्र तो करने माले हो। इसी संदी में मैं देश की सभी युवार मित्रों को आज विशेश करके जो 948 मित्रों को आज भारत आपको शिकृति देगा, राष्टर पती जी की उपस्तिति में सिकृति देगा, मैं आपको बधाई देता हूँ। मित्रों एक रिशेश इंवर्सिटी है। मैं आपको थोड़ा भू दिरसारी करता हूँ। मैं जब इद्यार्थी था तब साल में मेरे मित्रों वो मिलने के नाम पे जेनु एक बड़ आही जाता था। अब तब कहता था कि मैं इतना अच्छा पढ़ता तो यहां भी आता। और आप सोभागे साली हो देश की एक प्रीमियर इर्मद्शिटी में जिसकी अन्य चरीत रहें। इसको अगर हम जेनु को करेक्टराइज करें। जेनु को एक इस्टिटुशन के रूप में समिच्चा करें। मैंने मानता हूं विश्व में इस प्रकार की मर्टी डाइवर्शिटी के सब को विश्व में जया लेगा। और अभी हमारी रैंकिंग व्यवस्ता में जेनु नाम के लिए नंबर दो है लेकिन इस बार नंबर एक हो जाएगा यह मेरा पुरा दिश्वा से। मित्र भारत एक पुरानी सभ्यता है कि सिविलेशनल प्रवास में सदेव भारत की पुंजी अपनी ज्यान पुंज रहा है। भारत की परिचे भारत की ताकत भारत की भोतिक संपता से ज़्यादा भारत की ज्यान संपता के लिए ख्याती है गनीत में साहित्य में समाज जिवत की अनुभवों में हमारी इतिहास का अगर कालिदास की लेक को वईश्य तर पर ले जाते लिया नहीं है मेरा कहना नहीं यह रभिंद्र नाज नागोर जी की शाहित्य को और प्रभावी घंसे रखते तो आज सेक्स्पियर की लेक से हमारी लेक ज्यादा प्रवावीत होता यही सारा विश्य हमारी साहित्य में भी सद्यों पहले है भारत इतनी पुरानी सभ्यता है और आज ये निव उस सभ्यता को आगे ले जा रहा है और उसमें आप लोग जो आज मौनद लेके जाओगे सिकर्टी लेके जाओगे समाज जीमत में पहुंचोगे आपकी भूमिका उसमें और बढ़ जाती है मैं जेन्यू को दो दृष्टी से दिपता हूँ जेन्यू की बीविज़ता डाइवर्सिटी जेन्यू की संबेदन सिर्टा संसिटिवीटी जेन्यू की समावेसी आप्रोच जेन्यू की समता युक्त बातावरण एक्वैलिटी जेन्यू की गुणबता क्वालिटी और जेन्यू की आपड़िविलिटी जिसे कहा गया इहां कहूं कोन आता है मेरे उडिसा की कलाहनी जिले की गरीब से गरीव इद्यार्थी भी जेन्यू वाता है देश के हरेक जिले की जो अनुका प्रक्रिया है उसमें पहुंचता है पहुंचता है तो उस सामाजिक पृष्ट भूमी में जब यहां से आगे जाता है वो संत्री स्री बनता है निर्म जब गर्वके निकलता है यह जो निए जो की क्यापरशिटी है सिर्फ यह लाइबरेरी नहीं है इस यहां क्लास्रूम्स नहीं है यह का कल्चर यह मिशाज है यह सेंटिमेंट है पर देश की आजादी के उपरा जेन्यू आपने आप में मैंने पूछा कि भाई इतनी पुर क्यों करें यह जो लोग महिलाओं को लंबे समय तक बोटिंग राइट नहीं देते थे वाज हमें भी नसीयत देते हैं कि आपके वहां फ्रीडम आप स्पीच होनी चाहिए फ्रीडम आप राइट होनी चाहिए जहीं तो उसके एक्जान को है विविदता से भरा हुआ अलग अलग बिचाव अलग परिवेस अलग अप्रोच भीच पे थोड़ा लक्सुन देखा नहीं लगनी चाहिए यह व्याफिल करोंगा भारत सरकार की सिक्षा विवा के एक स्टेक होडर के नाते डिवेत होनी चाहिए असरमती तो चाहिए यह जाहिए भारत सरमती में रहे तुम रहे और मैं एक से क्यों होता है कभी भारत में समिक्षा करता हूं कि भारत वाई डिये भारत की लोक चरित्र में प्रजातनत रहे लोग कहते हैं कि पाश्यात की देशोंने मागना काटा कि हम रेफ्रेंस करते हैं कि यह ड्यमोक्रासी तब से आई है मितलो मैंको मेरे राज्यम में और आधनिया राष्ट्रपती मोहद्या जिस राज्य से आते हैं उस राज्यम में एक यूद हुआ था कलिंग यूद जेए ट net जब कहा जा挑कर कामंफें की बारे में 60 की बारे में 20 श्टरीश की बारे में सब्राइब्त-ृष्य सब्सके इसमानला पूसित उड़िय हुए यह वर्णित किया गया इत्यासकारों ने मित्रों तब जब कलिंग के ऊपर मगद की आपकरवन हुई थी तब कलिंगा में कोई राजा नहीं थी तो द्यारोजय का ओलेंस मौलेटी एक लोग समों की लोग नेत्रूतों था यानि क्या था चार लोग बैट के समराक अशोके के साथ रढेंगे मैं उडिया होने के नाते में नहीं मानता हूं कि मेरे पढ़ाय जह हुआ था यह दोगाक लोगों की बनीदान के बाद अशोकों क दोगों धर्मारोश बनना पड़ा इही मेरा क्या शेदी तकी मेरे रजिलियंस था तो मेरे वहां को राजा में ते दिमॉक्रासी था बाहरत में 200 साल पहले डिमॉक्राटिक फूट्प्रिंट में आपकी सामने प्रमान देता प्रिश्यास्करे में आपको साहमती हो और साहम कि चुनाओं कैसे होगा पंचयायद में अगर कोई भरस्टाचार करता तो उसको निकाला कैसे जाएगा सिलापट में लिखा गया है फोट सेंचुरी में तामिलनाट में मागना कटा कि संचुरी इस पहले इसलिए परदान मंत्री जी ने नई संसत भवन की निव रखा गया कहा भारत लार्जस डेमोक्राशी नहीं है भारत ओल्डेश डेमोक्राशी है भारत मदर अब डेमोक्राशी है उसकी जेह निव तो एक्सपरिमेंट ग्राम और मैं आज इस रखवटम एक सब्दा है अंग्रीशी में एकदम किसको कभी पुलूल कहा गया कभी एकदम निचले तबके के अंदर उसको परण किया गया उसको कभी एकदम जमीन ही कहा गया उसे जमीन से जंगल से एक सामानिया घर की महिला आज महामही मिरास्टरपती होगे हमारे बीच साथ आप जैसे सोग करता हूं कि सामने यहां देखे जाता हूं यह कैस्टरी होनी चाहिए क्या दुनिया में पचेतर साल की आजादी के उपरांत जब हम अमुर्त मौर्शों मना रहे हैं क्या भारत दुनिया में कोई देस अपने गवर्णन सिस्टम पे इतनी एंपवर्मे अमुर्ध काल में प्रवेसा कर रहे हैं आज डिगरी लेकर जाएंगे जो यह वाओ साथी टिगरी लेकर जाएंगे और साम ही because cara किया भारत की प्रदार मंत्री जी ने एक नया फोरूम बनाया ड्लोबल साउथ की सब्मिट किया इन दिनों विश्व की 130 से ज्यादा गरीब देशों को एकत्रित करके यह कहा आप तो जी टूंटी की सद्ध से नहीं हो लेकिन भारत आपकी गरेंटर है हम आपक्ष्या और अकांक्ष्या को देश विश्व की संप्रन देशों की सामने रखेंगे और आपकी आवाज हम बनेगे मित्रुप 130 से 130 देश भारत की उस आवान पर एकत्रित्र है और आपना अपक्ष्या को रखें मैं सुभाज्या चाली हूं उस प्रोसेस में मैं भी इसलिए इस विश्व को आपकी समने रखा आपने पीएश्डी किया है आप सिरिफ एक कर क्यारियर भी मना होगी है आपके ओपर देश की 130 करड़ लोगों की भरोसा जुड़ा हुआ है आपकी रिशर्च आपकी ड़कुमेंट आपकी आगे ही जिन्देटी की आउटपुट सिरिफ आपकी नहीं है यह देश की ह है समाज की है हुमाइनिटी की यही जेदियू की चरिफ रहें जेदियू की विद्यारती जब पढ़के जाएगा यह वह इश्विक नागरिक होगा इस प्रकार की एंविजन हमने इस बार निसनल एजुकेशन पॉलिसी में किया है मैं आपको निवेदन करने आए हूँ लोगों कि अगर जिम्मेवारी लेगा हूँ देश को आजादी का 75 साल हो गया, आने वहाले पच्चीस साल में हमें विश्व को विश्व की जिम्मेवारी लेने हने रिस्पन llev के लिके ना है प्रजाब तंत्री को एक सरता है सिर्मां करने से नहीं होगा ला इजिकार覺得 करने परफ़ाइस सीवा मित्रों से जिम्मेवारी लेने की समय आई है आप जिम्मेवारी लोगे ना के वलापी नीजी आवश्यक्ता आपकी राज्य आपकी देश आपकी परिवाद वैश्वाइक नागरीकों की ग्लोबल साहूद की रेस्पंसिबिलिटी आप लोगे इसी केले का रिष्टता कर रहा हूं है देश्ञ कि केमपस में एक आधा घटना हो जाती है हमारी को जो घुरु मुल्य चीज है भगवान की पूरा करना ही चाहिए लेकिन वो मनुश्य है जेनु ने अपना एक मिशान ख़ड़ा किया है जिसे मैंने कहा कोक्रा जर्का विद्यार्थी भी आके अधिकार कोई वी सामाजिक पुर्ष्ट बूमी में कोई आए उसको हमें आदर करना है हमें उसकी हैंड होल करना है उसको कुछ नहें देना है हमारी घर की बच्चा है या अवारी संभीधान में लेखे और प्रदान मतिर नरेंदर मुदी की सरकार उस संभीधानिक जिम्हें मारी को पुरा करने के लिए कमिट्यर है कटी बद्ध है उसमें हमें आपकी शयोग चाह यह कौलिटी और नंबर और डिगरी इसकी कोई अर्थ नहीं अगर मनुष्य नहीं होता है अनेक उधान है जिसमें यह इस्टिट्विश्ट की डिगरी मनुष्य की स्रेस्ट कृति निकालना में कोई संबक्त नहीं है आज इसलिए क्यांपस में मनुष्य जिन्देगी की विशेश करके नई पिढ़ी की जिन्देगी को समानने किदाइत्वा अनुभवी प्रध्यापकों की है सिनियर्स की है सिनियर क्लास की स्टूडेंट्स की है जे यू में उसको आच्छी खासी एक कल्चर तरके डेवल्ट और की आए इसी कल्चर को राज देश की अन्ने इस्टिटीशन में भी जाये इसी अप्रक्षा के साथ उन्हां आप सभी को में बदाई देता हूं अनेक अ नब लेखा बनेवा